जी तो जैसा कि मैंने बताया था और कंसर्न रेज़ किया था अपने वीडियो में कि भाई ये जो एग्ज़िट हो जा रहे हैं अचानक से ऑटो कंपनीज़, तो उसको लेके कंपनीज़ को कुछ करना चाहिए, फाडा को भी कुछ स्टेटमेंट देना चाहिए, गवर्नमेंट को भी देखना चाहिए इसमें कि ऐसा ना हो, अपने डीलर्स का जो है हित देखना ज़रूरी है, आखिर वो इंडियन ही है, उनका पैसा भी बेकार होगा। तो वही डिमांड करी है यहाँ फाडा के एसोसिएशन वालों ने कि ऐसे ही ये लोग एग्ज़िट हो जा रहे हैं और यहाँ पे ये लोग OEM पार्टनर कम मार्जिन देते हैं, जबकि बाहर की कंट्रीज़ में ज़्यादा मार्जिन देते हैं।